Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 43। तो 43 क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एकदम ध्यान से समझिएगा। Okay, in the middle of a rectangular field measuring 30 metre by 20 metre, a well of 7 metre diameter and 10 metre depth is dug. मतलब क्या कर रहा है कि एक rectangular फील्ड है जिसका लेंथ और ब्रेथ दे दिया है। तो लेंथ यहाँ पे दे दिया है कि 30 मीटर है और जो ब्रेथ है वो दे दिया है 20 मीटर। ठीक है, क्लियर हो गया। अब इसी के बीचों बीच, इन द मिडिल बोल रहा है ना, इन द मिडिल, बीचों बीच में अ वेल ऑफ, एक वेल, एक कुआँ खोदा जा रहा है 7 मीटर diameter, इसका 7 मीटर diameter है, मीन्स यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो diameter है वो है 7 मीटर। और कह रहा है कि and 10 metre depth is dug, और इस फील्ड के, इस फील्ड के नीचे, मतलब देखिए यहाँ पर फील्ड स्टार्ट होती है और फील्ड के नीचे अर्थ यहाँ पर ऐसे जा रही है नीचे, तो ये जो हाइट है, जी डेप्थ, जो डेप्थ है यहाँ पर, इतना डेप्थ जो खोदा जा रहा है वो है 10 मीटर, ये आपका है 10 मीटर। क्लियर। अब देखिए ये जो ग्रीन पार्ट बनाया हूं मैं ना, यही ग्रीन पार्ट जो है वेल का एक्चुअल डेप्थ है। ठीक है, लेकिन अब इसमें से जो अर्थ है बाहर निकाल करके इस फील्ड के ऊपर फैला दी गई। ठीक है, यहाँ बोला है क्या, द अर्थ सो रिमूव्ड, अब जो इसमें से अर्थ जो रिमूव हुई है इज इवनली स्प्रेड, उसे जो है बराबर तरीके से स्प्रेड कर दिया गया over the remaining part of the field. तो जो बचा हुआ फील्ड का पार्ट है, मतलब ये कुआं का जो, जो इस वेल का जो diameter से जो सरकमफ्रेंस होगा, जो भी मतलब इसका एरिया होगा, उसको छोड़ करके जितना भी remaining part of the field है वहां पर फैला दिया गया। किसको, इसमें से जो अर्थ बाहर निकला है उसको। अब क्या कर रहा है कि find the height through which the level of the field is raised. आपको बताना है कि कितना इस फील्ड का जो लेवल है वो जितना राइज हुआ है वह कितना राइज हुआ है। मतलब आपको ये बताना है कि यहाँ से ये जो हाइट है, यहाँ से ये जो हाइट है ये वाली, या फिर यहाँ पर जो ये हाइट है, ये हर जगह जो है बराबर तरीके से रेज हुआ होगा। यहाँ पर जो हाइट है, यहाँ जो हाइट है, यहाँ जो हाइट है, ये जो हाइट है, ये चारों तरफ की जो हाइट है वो कितना होगा ये पूछ रहा है। मीन्स ये इसको मान लें हम लोग यदि एच, तो ये यही एच जो है हाइट पूछ रहा है कि ये जो फील्ड का लेवल जितना राइज होगा वो कितना राइज होगा। तो यहाँ पर ध्यान समझिएगा, ये जो जितना भी एच होगा वो उतना ही होगा जितना यहाँ भी, वहाँ, यहाँ भी एच उतना ही होगा। ये वाला एच मतलब कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, समझ में आ रहा है। मतलब कि इस फील्ड के, इस फील्ड का जो लेवल है वहां से जो कुआं स्टार्ट होकर के नीचे गया है उस लेवल के ऊपर जब मिट्टी बिछा रहे हैं, जितना भी अर्थ निकाल करके बिछा रहे हैं, तो जो एच हाइट तक उठा हुआ है, ये जो वेल है वहां तक खाली है, ये जो वेल बना हुआ है एच हाइट तक वो खाली है, ये बात समझिएगा।
तो यहाँ पर ये बात समझते हुए आपको ये कॉन्सेप्ट लगाना है। कौन सा कॉन्सेप्ट, ध्यान समझिए। जितना भी वेल का वॉल्यूम होगा, मतलब कि वेल में से जितना अर्थ निकाला गया होगा जिस, जि, जितने वॉल्यूम का, वो उतना ही होगा जितना इस क्यूबाइड का, जो यहाँ पे फील्ड के ऊपर जो क्यूबाइड शेप का बन गया है आपका ये स्पेस, उस क्यूबाइड का जितना वॉल्यूम होगा वो उतना ही होगा जितना आ, इस वेल का वॉल्यूम होगा। लेकिन आपको बस एक बात ध्यान रखनी है कि जो कुएं का जो यहाँ पर स्पेस है इसके ऊपर, मतलब फील्ड के ऊपर, क्योंकि वहां पर तो मिट्टी बिछाई नहीं गई है, तो उसका वॉल्यूम आपको माइनस करना पड़ेगा इस पूरे फील्ड के वॉल्यूम से। मतलब फील्ड नहीं, मतलब बल्कि क्यूबाइडल स्पेस जो बना हुआ है यहाँ पर, इस क्यूबाइडल स्पेस के वॉल्यूम में से माइनस करना पड़ेगा आपके इस वेल का वॉल्यूम जो एच हाइट का यहाँ पर रेज हुआ हुआ है। ओके, तब जाकर मिलेगा जो वॉल्यूम ना, वो वॉल्यूम बराबर होगा इस वेल के वॉल्यूम से। तो मैं यहाँ पर उसी बात को लिख देता हूँ और इसी कॉन्सेप्ट को लगा करके जो है हम सॉल्व करेंगे इसको। ओके, सॉल्यूशन लिखते हैं। तो पहले मान लेते हैं ये एच, ठीक है, कितने हाइट तक रेज हो रही है। तो let let the level of the field raised be h meter, मान लीजिए एच मीटर हाइट तक ही बढ़ा दी गई, मतलब लेवल रेज हो गया। अब हमें ये करना है, we know that we know that we know that volume of the well, volume of the well मतलब क्या, जितना भी अर्थ इस वेल में से निकाला गया है उसका वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ द वेल बता रहा है। तो वॉल्यूम ऑफ द वेल वो इक्वल होगा volume of the cuboidal space, cuboidal space जो जनरेट हुआ है इस फील्ड के ऊपर, उसका वॉल्यूम निकालने के बाद माइनस कर देंगे वॉल्यूम ऑफ Cylinder, Cylinder ही बोलते हैं, ये जो एच हाइट का जो Cylinder बना हुआ है यहाँ पर, ये यहाँ पर जो एच हाइट का Cylinder बना हुआ है, इस एच हाइट के Cylinder का जो वॉल्यूम है उसको माइनस करना पड़ेगा इस पूरे फील्ड में से। तो volume of cylinder of height H, of height H और ये जो हाइट एच का Cylinder बना हुआ है किसके कारण बना हुआ है, यहाँ लिख सकते हैं आप due to due to the well, मतलब कुएं के कारण ये बच गया यहाँ पर। तो उसका वॉल्यूम हमें घटाना पड़ेगा तभी तो निकलेगा टोटल वही वॉल्यूम जो इस वेल का वॉल्यूम होगा, ठीक है, क्योंकि अर्थ जो है इस कुएं के ऊपर जो है स्प्रेड नहीं की जा रही है, केवल इसको छोड़ करके जो remaining field, remaining part of the field है केवल वहीं पर स्प्रेड किया, किया जा रहा है, इसलिए ऐसा लिखा लिखना, लिखना पड़ रहा है, ठीक है, ओके। तो अब यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, volume of the well, volume of the well क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो हम लोग ये फॉर्मूला लगा देते हैं pi r square h is equal to volume of the cuboidal space. तो क्यूबाइडल स्पेस का वॉल्यूम कितना होगा, L into B into H, और एच वही होगा, ये हाइट जो यहाँ पर वेल का भी हाइट हो, यहाँ पर एच जो है वही होगा। नहीं, ये जो, ये जो हाइट है वो अलग है, ये टेन मीटर है, लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर जो वॉल्यूम ऑफ the Cylinder निकालेंगे वो एच हाइट का है। Okay, minus volume of the cylinder, मतलब ये जो ऊपर जो ये स्पेस है, सिलेंड्रिकल स्पेस है, उसको माइनस कर देते हैं, माइनस हो जाएगा pi r square h. Radius तो उतना ही रहेगा इसका भी जितना Cylinder का है, जितना वेल का है। ये वाला आर होगा, यहाँ भी यही आर होगा, ये भी यही आर होगा, ठीक है। अब हम इसमें वैल्यूज पुट करते हैं पहले और आपको ध्यान से दिखाते हैं। देखिए पाई की वैल्यू जो है आप जानते हैं twenty two by seven use करेंगे, इंटू रेडियस, रेडियस आपको यूज करना होगा, इसका जो रेडियस है मतलब diameter दे दिया है आपका सेवन मीटर, तो रेडियस होगा सेवन बाई टू मीटर, ठीक है। यहाँ पर ये आपको यूज करेंगे सेवन बाई टू का whole square into height, height of cylinder कितना दिया हुआ है, टेन मीटर हाइट दिया हुआ है, यहाँ पर लिख देंगे टेन इज इक्वल टू, देखिए लेंथ ऑफ ये क्यूबाइडल स्पेस का लेंथ, ब्रेथ और हाइट बताइए, तो थर्टी मीटर लेंथ है, ब्रेथ है आपका ट्वेंटी और हाइट क्या है, एच है, तो ये हो जाएगा आपका thirty multiplied by twenty into h minus, और फिर पाई की वैल्यू लिखिए twenty two by seven multiplied by r square, r square मतलब रेडियस का स्क्वायर मतलब सेवन बाई टू का स्क्वायर, क्योंकि ये भी स्क्वायर इतना ही होगा, इंटू एच, हाइट हमें नहीं पता, एच हमें ऐसे रखना है, ये जो हाइट है इतना एच वो नहीं पता। अब यहाँ पर अब सॉल्व करेंगे तो एच की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है, यहाँ भी एच है और यहाँ भी एच है, दोनों सेम एच है। ओके, तो सॉल्व कर लेते हैं यहाँ से आगे, तो यहाँ से हो जाएगा क्या, यहाँ से हो जाएगा twenty two by seven multiplied by, यहाँ पर हो जाएगा seven by seven by two multiplied by seven by two multiplied by ten is equal to, यहाँ पे एच कॉमन ले लेते हैं, देखिए इस पूरे में से और इस पूरे में से एच कॉमन हो सकता है, तो एच कॉमन ले लेते हैं, और यहाँ पे हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, सिक्स हंड्रेड माइनस, यहाँ पे हो जाएगा, इसको थोड़ा एक्सपेंड कर देते हैं, ट्वेंटी बाई सेवन इंटू ये हो जाएगा seven by two into seven by two, h हमने कॉमन ले लिया यहाँ पर, बस इतना बचेगा। अब यहाँ सॉल्व करते हैं, सेवन या सेवन और सेवन या सेवन, और यहाँ पे टू यहाँ सेवन, ये सेवन बचा हुआ है, ठीक है, टू वन जा टू और यह बचेगा टू इलेवन जा, फिर टू वन जा टू, टू फाइव जा, क्या बचा, फाइव बचा, सेवन बचा और इलेवन बचा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, seven five thirty five, eleven multiplied by thirty five आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, इज इक्वल टू, और यहाँ पे हो जाएगा एच, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स हंड्रेड माइनस, यहाँ पे मल्टीप्लाई करिए सेवन जा सेवन कट गया यहाँ पे, और टू ये इलेवन जा आ गया, मतलब कि इलेवन सेवन जा कितना होगा, देखिए ये इलेवन बचा सेवन बचा, इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन अपन टू आ जाएगा, तो सेवेंटी सेवन अपन टू आ जाएगा। अब यहाँ से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये मिलेगा फाइव और eight and three, three hundred eighty five is equal to मिल जाएगा एच। अब यहाँ पे सॉल्व करते हैं थोड़ा सा, तो सिक्स हंड्रेड अपान वन कर लेते हैं तो एल सी में आ जाएगा टू, और वन एटी टू टू से करेंगे तो ट्वेल्व हंड्रेड आ जाएगा, माइनस दो से करेंगे सेवेंटी सेवन ही आएगा, माइनस कर लेते हैं तो यहाँ मिलेगा एच मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ मिल जाएगा माइनस करेंगे तो मिलेगा थ्री, थ्री मिल जाएगा और टू मिल जाएगा और वन वन मिल जाएगा, और यहाँ पे अपन टू रहेगा, ठीक है। अब क्या करना है कि एच बराबर निकालना है, तो एच बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसमें मल्टीप्लाई करेंगे टू से और इतना से डिवाइड कर देंगे, मतलब कि मिलेगा आपको three hundred eighty five into two upon eleven twenty three. अब यही सॉल्व करना है, इतना मीटर आएगा जो भी आएगा, टू से मल्टीप्लाई करिए, टू फाइव टेन का जीरो, टू फाइव टेन का zero, one carry over, two eight जा sixteen and one seventeen and two three जा सिक्स एंड वन सेवन, तो seven hundred seventy whole upon eleven hundred twenty three आ जाएगा। अब यहाँ इतना मीटर आएगा तो इसको मीटर से सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, सेवन सेवन जीरो दो जीरो और बढ़ा दीजिए तो ये आ जाएगा सेंटीमीटर में, इतना सेंटीमीटर अपान इलेवन ट्वेंटी थ्री इतना सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर करना क्या है कि हमें डिवाइड करना है इसको, और डिवाइड करना ही सारा महाभारत है <laughs> तो इसको हम डिवाइड करते हैं इलेवन ट्वेंटी थ्री से, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं इसका, ठीक है। हम डिवाइड करते हैं यहाँ पर इलेवन ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करना है सेवन सेवन ट्रिपल जीरो में। ये कैसे डिवाइड करेंगे यहाँ पर, हम यहाँ इलेवन से ले जाएंगे सेवेंटी सेवन पहले, कितने बार में चला जाएगा, इलेवन सेवन जा ले जाएंगे तो ज़्यादा आ जाएगा डेफिनेटली, तो इलेवन सिक्स जा ले जाएंगे, ठीक है। अब सिक्स जो सिक्स बार चला जाएगा तो इलेवन सिक्स सिक्सटी सिक्स होता है, ये सेवेंटी सेवन से कम है, तो सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए इस पूरे में, सिक्स जा क्या हो जाएगा, सिक्स थ्री जा एटीन का एट हो जाएगा, one carry over, and six two जा ट्वेल्व हो जाएगा, twelve and one thirteen, thirteen का थ्री, वन कैरी ओवर एंड सिक्स वन जा सिक्स वन सेवन और सिक्स वन जा सिक्स। देखिए सिक्स ये कम आ गया इससे तो बिल्कुल सही आया है, और इसे हम माइनस कर देंगे तो देखिए टेन, यहाँ पर कुछ नहीं है तो टेन हो जाएगा, टेन में से एट जाएगा टू हो जाएगा, यहाँ पर हो गया नाइन, नाइन में से थ्री जाएगा सिक्स हो जाएगा, और यहाँ पर कितना बचा सिक्स बचा। अब ये इधर से कैरी ओवर लेंगे तो क्या सेवेंटी सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन में सेवन जाएगा नाइन हो जाएगा, ओके, अब यहाँ बचा कितना, सिक्स खत्म कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पे जीरो उतार लेंगे और फिर से जाएगा यहाँ पर इलेवन से कितनी बार में, इलेवन एट जा एटी एट, इलेवन नाइन जा ले जाएंगे तो नाइन्टी नाइन आ जाएगा, तो एट बार ले जाना पड़ेगा। तो इलेवन एट जा ले जाएंगे तो कितना आएगा, अब एट से मल्टीप्लाई करिए, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर का फोर, टू कैरी ओवर, एट टू जा, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन एंड टू एटीन, एटीन का eight, one carry over and eight one जा एट और वन नाइन एंड एट वन जा एट, इतना आ गया। माइनस कर लेते हैं तो टेन में से फोर जाएगा कितना आएगा, सिक्स हो जाएगा। ओके सिक्स हो गया और यहाँ पे वन बचा, इलेवन हो गया, इलेवन में से एट जाएगा थ्री होगा, उसके बाद यहाँ बचा फाइव, फिफ्टीन, फिफ्टीन में से नाइन जाएगा सिक्स हो जाएगा, अब यहाँ जीरो हो जाएगा। अब, अब जो है नहीं जा पाएगा तो डेसिमल बढ़ाना पड़ेगा, डेसिमल बढ़ाएंगे, सॉरी यहाँ पर जो है अब यदि डेसिमल बढ़ाएंगे तो किससे जाएगा, अब यहाँ जीरो बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स से चला जाएगा, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, तो फाइव बार चला जाएगा, तो इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव बार जाएगा, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन का five, one carry over and fifteen three जा फाइव फिफ्टीन, ओके फाइव टू जा टेन, टेन वन इलेवन का वन, वन कैरी ओवर एंड फाइव वन जा फाइव वन सिक्स, ओके फाइव वन जा फाइव, इतना आ गया। माइनस कर दीजिए, ये मिलेगा फाइव और यहाँ से फाइव बचा, फाइव में से वन जाएगा फोर, ठीक है ओके। अब यहाँ बचेगा थ्री बचेगा, थर्टीन, थर्टीन में सिक्स जाएगा सेवन और यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया, इतना बचा। अब यहाँ पे जीरो बढ़ जाएगा, अब कितने बार जाएगा यहाँ पे सेवन बार में चला जाएगा, इलेवन सेवन या सेवेंटी नहीं सिक्स बार में जाएगा यहाँ पे, तो सिक्स थ्री जा एटीन का eight, one carry over and six to जा ट्वेल्व एंड वन, थर्टीन का थ्री, वन कैरी ओवर। अच्छा सिक्स ले जाएंगे तो इतना ही आएगा, सिक्स सेवन थ्री एट, तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्स सेवन थ्री एट। अब यहाँ माइनस करेंगे तो जो भी आएगा, मतलब अब निकालना नहीं चाहते हम, हमने दो प्लस तक निकाल लिया ना, अब क्या करना होगा कि हमें ट्रांस वो करना पड़ेगा, राउंडिंग ऑफ करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो सिक्स है, मतलब कि एक्चुअली यहाँ पर आ जाएगा आंसर आपका इतना आएगा, ठीक है, लेकिन डॉट डॉट कुछ और भी आगे रहेगा, लेकिन आपको लिखना होगा यहाँ पर sixty eight point five six, लेकिन इसको राउंडिंग ऑफ कर लेते हैं एक डेसिमल प्लेस तक। तो यहाँ पर राउंडिंग ऑफ करेंगे तो देखिए सिक्स है यहाँ पर, है ना, सिक्स को हटाना चाहेंगे आप तो सिक्स जो है फाइव से बड़ा है, तो एक इसके पहले वाले को जो है एक अधिक करना पड़ेगा, एक बढ़ाना पड़ेगा, मतलब सिक्सटी एट पॉइंट क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा ये। तो सिक्सटी एट पॉइंट सिक्स क्या हो जाएगा, centimetre. And this is your final answer. This is the height of the height of height through which this field will be rest. Okay, thank you so much for watching. Bye.